तो हमास और हिजबुल्ला की डबल खत्रे को लेकर इसराइल में बहुत घबराहट है इन दोनों ने अब ऐसे हमले करने शुरू कर दिये हैं जिसमें इसराइल बुरी तरह से फस्ता हुआ नजर आ रहा है लेकिन नेतन यहु के सलहकार इसे इसराइल के लिए मौत का फंदा बता रही हैं हालाकि इसराइल के बात करें तो इसराइल के पास अब दो विकल्ब बचे हैं या तो वो सीजफायर कर दे या फिर इस युद को लंबे वक्त तक लड़ने के लिए तयार है लेकिन इसराइल सीजफायर करना नहीं चाता लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि लंबा युद लड़ने के लिए उसके पास अब हतियारों की कमी भी होने लगी है और हमास अब इसी बात का फायदा भी उठाने लगा है वीडियो के एक एक फ्रेम को बहुत गोर से देखिए हमास अपने से कई गुना शक्तिशाली इसराइल की सेना से कैसे लड़ रहा है यह वीडियो इसका उदारण है हमास के लड़ाके बेहद सस्ते रॉकेट जिनकी कीमत कुछ सौ डॉलर भी नहीं होगी जमीन से दाग रही है इतना सस्ता और जोगाड का रॉकेट हमास में तयार किया है कि इसराइल पहुंचक का है इन सस्ते से रॉकेट के लिए इसराइल को अपने लाखों डॉलर की मिसाइलिक खर्च करने पड़ रही है क्योंकि घाजा की ओर से आया एक तिन का भी इसराइली डिफेंस के टार्गेट पर है और वो इसराइल की सीमा में दाखिल हो उससे पहले नर्तो नाबूत किया जाना जरूरी है हथियार शास्त्र समझे और युट में इसराइल के नुकसान को समझे हमास का सस्ता रॉकेट इसराइल की महली बेसाइब कीमा सौ से पात सो डॉलर कीमा लाखों डॉलर इसराइली खुफिया अजेंसी और इसराइली एरफोर्स की सारी ताकत इन जैसे बेहत कमजोर और हलके रॉकेट को रोकने में लग रही है हमास के अलफोर्स ब्रिगट में ऐसा फ्रीन लगाया है कि इसराइल की परिशानी बढ़ गई है यहां आपको हमास के अलफोर्स ब्रिगट के बारे में जरूर जानना चाहिए क्योंकि इसराइल के खिलाफ हमास की लड़ाई में अलफोर्स ब्रिगट फ्रंट लाइन पर लड़ रहा है अलफोर्स ब्रिगट घाजा में हमास के बाद नंबर दो संगठन है 1981 से यह संगठन फिलिस्तीन में इस्लामिक राज स्थापित करने के लिए इसराइल के साथ हिंसत जंग लड़ रहा है अलफोर्स के टॉप लीडर का नाम है जियाद अल नाखल यह खुद सीरिया की राजधानी दमिश्क में रहते हैं लेकिन वहीं से अपने लड़ातों को अड़र देते रहते हैं हमास कैसे इसराइल की वार इस्करडिली का दूर निकाल रहा है इसकी कुछ और बीटेल आपको आगे दिखाएंगे क्योंकि युद्ध में जीद की गैरंटी आर्थिक नौकसान की दुलना में हमेशा बड़ी होनी चाहिए लेकिन इसराइल के साथ ऐसा नहीं हो रहा युद्ध में इसराइल को इतने बड़े पैमाने पर अपने संसाधनों और हथियारों का इस्तेमाल करना पड़ रहा है कि अमेरिका से अब इनकी सप्लाई शुरू हो गई है ठीक यहीं किस्सा युक्रेन में भी हुआ था दरसल युक्रेन में युक्रेन की सस्ते मिसाइलों के खिलाब रूस को अपने करोडों डॉलर की मिसाइलों का इस्तेमाल करना पड़ रहा था हमास के सस्ते रॉकेट के खिलाब इसराइल अपने महंगे मिसाइलों का इस्तेमाल कर रहा है यानि गाजा को जलाने की कीमत इसराइल को भुगतनी पड़ रही है इसराइल ने इससे बशने के लिए आस्पांग में अपनी सबसे ख़तरनाथ परिंदे में से एक कोट पिंजरे से बाहर निकाला है इस परिंदे वाले हथ्यार की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि इसराइल पर हमले के बाद हमास के लड़ा के सुरंगों में छिप जाते हैं जिसकी वज़े से इसराइल की सेना को उन्हें ठिकाने लगाने में परिशानी होती है हमास ने घाजा में करीब 500 किलो मिटर लंबी सुरंगे बना रखी है ये सुरंगे कहनी आबादी वाले इलाकों से होकर गुजरती है और हमास के इन सुरंगों का ठाह लगा पाना इसराइल की सेना के साथ वहां के कुफिय आजेंसी मुसाद के लिए भी चुनोती बन गया है इसराइल की मीडिया के मुताबिक इसी लिए इसराइल ने अपने सबसे ताकतवर जासूसी ध्रोन एलबिट हरमेज 450 को घाजा में उतार दिया है ताकि जमीन के नीचे बसी हमास की दुनिया का धक्षा निकाला जा सके और वहाँ छिपे हमास के एक एक लड़ाके को मौद के घाट उतारा जा सके इसराइली मीडिया का दाबा है कि ये जासूसी ध्रोन निकरानी के लिए बेहत कारगर है इसे इतना ताकतवर माना जाता है कि ये पाताल में छिपे दुश्मन का भी पता लगा सकता है इसराइल की मीडिया के मुताबि ये ड्रोन एक बार में करीब 20 घंटे तक उड़ान भर सकता है इसकी रेंज करीब 300 किलोमीटर तक बताई है एलवेट हर में स्कोर फिफ्टी ड्रोन करीब 170 किलोमीटर प्रती घंटे की रफ्तार से उड़ान भर सकता है और सबसे खास से इसका रेडार सिस्टम जो जमीन के नीचे होने वाली हलचल का भी पता लगा सकता है वो भी 18,000 फीट की उचाई पर उडान भनते हुए इसरेल के पास दुनिया की सबसे लिटिस तक्नीक वाले ड्रोन मौझूद है इसरेल के पास हमास के खिलाफ लड़ने के लिए भी बहुत से हत्यार भी है जिनका इस्तिमाल इसरेल युद जारी रहा तो जरूर कर सकता है दूसरी और ग्रोन के स्थे पर हमास भी कमजोर नहीं है कामिकासी ड्रोन टेकनोलोजी को इरान के जरिए हमास के आतंगवादियों तक पहुँचाया गया है इसके जरिए अजरीय की फौज की हर एक मोवमिन्ट को हमास के लड़ा के पहले ही जान लेते है काले रग का कामेकासी ड्रोन आतंगाती हमला पर है इसी ग्रोन के जरिये अभी तक ITF के खिलाफ हमास ओपरिशन को अन्जाम देते आया है। ये योक्रेन में इस्तिमाल किये जा रहे इरान के शाहिद ग्रोन का सस्ता वर्जन है। हमास की सुरंगों में अभी काफी हत्यार बचे हुए हैं जिससे जमिंदूज की ये बिना हमास का संपून विनाश संभो नहीं है। लेकिन इस्राइल के साथ परिशानी ये है कि हमास सी अखिला दुश्मन नहीं है। लेबनन के हेजबुला भी हैं यमन के हूथी विद्रोही भी हैं जिनकी ओच से हमास के समर्थन में इस्राइल पर मिसाइलों और रॉकेट से हमले हो रहे हैं। हालात इतने बद्तर हैं जैसे कभी भी किसी वीवक्त तीसरा विश्यूयत भड़ा पुठी है। इस वक्त लेबनन के हेजबुला से भी जादा हमले इस्राइल पर हूथी कर रहे हैं। इस वक्त लेड़ शहर में उसका एरो थ्री मिसाइल डिकन्ट सिस्टम तेना थे जिसने हूथी विद्रोहियों के मिसाइलों को बहचान कर मार गिराया। हूथी विद्रोहियों को रोकने के लिए अमेरिका ने लाल सागर में अपना एरक्राफ्ट केरियर आइजन हावर उतारा है तो वहीं हिजबुल्ला के खिलाब भूमद सागर में जेराल फोर्ड पहरा दे रहा है इसराइल के पास खुद दुनिया का टॉप एरक्राफ्ट सिस्टम मौजूद है इसराइल इस वक्त गाजा में अपनी पूरी ताकस से जुटा हुआ है हमास के अंतिम लडाके की मौथ तक शमन सियाती मिसाइल को इसराइल के एरो 3 मिसाइल डिफेंस सिस्टम ने नश्ट कर दिया इस्राइल का Aero 3 Missile Defense System 60 खमले करने में माहिर है और मिसाइल को ट्राइब करके उसे हवा में तबाह करने का दम रखता है इस्राइल ने जब Aero 3 Missile Defense System का टेस्ट किया था तो ये 100% सफल रहा था हमास किसी भी इस्तर पर इस्राइल के सामने नहीं टिट सकता लेकिन सवाल है कि इस युद्ध का अंद क्या है क्या किसी साजिश के दैट पर शिमी एशिया को जलाने की कोशिश की जा रही है क्योंकि इस वक्त जो साफ दिख रहा है वो ये कि घाजा की आग में आम फिलिस्तीनी मर रहे है लेकिन उस आग में कई दूसरे देश हाथ से रहे है दरसर रूस, इरान और चीन ये तीनों नहीं चाहते है कि महाल सान्थ हो क्योंकि इन तीनों देशों को पता है कि पस्षी मेसिया उनके दुस्मन अमेरिका की कमजोर कड़ी है और इस्राइल की वज़े से अमेरिका दुनिया में अलग थलग पड़ता जा रहा है क्योंकि गाजा में जो कुछ हो रहा है उसके लिए अमेरिका को भी जिमेदार ठहराया जा रहा है ये तीनों देश से इसका फायदा उठाना चाहते हैं और इसलिए पश्यमेशिया के मुस्लिम देशों को अमेरिका के खिलाप हिन लोगों ने खड़ा करना शुरू कर दिया पश्यमेशिया के मुस्लिम देशों की संख्या अच्छी खासी है अगर रूस, इरान और चीन को इरान, जोड़, होवे, लबन, ओमा, फिलिस्तीन, कदर, सौधी अरग, सीरिय, तुर्की, सैयुक तरव अमिरा और यमन जैसे देशों का साथ मिल गया तो फिर पूरी बाजी ही पलट सकती है इन सारे देशों के बीच इस्रैल, अमेरिका के खिलाफ एक होने की ताकत उस लेवल पर कभी नहीं रही जैसा की दावा किया जाता रहा है सैयुक तरव अमिरात और इरान के बीच भी सोलगते मुत्वे हैं 22 देशों का अरग संगठ है, शब्दों का खेल खेल रहा है शब्द सही नहीं उद्रा है, युद में कमजोर का मारा जानता है और हमास इस्रैल से बहुत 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 कमजोर है लिहाजा घाजा जल रहा है, धूदों कब तक जलेगा, कोई नहीं जानता है